ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक कागज के टुकड़े पर अपनी मनोकामना, मनोरथ या इच्छा लिखकर उस कागज के टुकड़े को जलाकर उस मनोकामना या इच्छा को पूरी करने के सरल और आसान उपाय के बारे में जानकारी देने जा रही हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। यह एक बिना मंत्र, यंत्र या पूजा विधि का उपाय है। कागज को जलाकर हर प्रकार के उद्देश्यों की पूर्ति करने के उपाय बहुत लोकप्रिय है और विविध हेतुओं के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के तौर पर वशीकरण, शत्रु और रोगों का नाश करने के लिए और इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए इन उपायों का प्रयोग किया जाता है। आज इस वीडियो में मैं जिस उपाय के बारे में आपको बताने जा रही हूँ, उस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है, आपको यह उपाय करने के लिए किसी भी प्रकार का बंधन नहीं है, किसी भी प्रकार की पूजा विधि करने की आवश्यकता नहीं है। इस उपाय को अत्यंत शांत चित्त से और प्रबल इच्छा शक्ति से और पूरे आत्मविश्वास के साथ करना है। आपको यह उपाय करने के लिए छः बाय छः का सफ़ेद रंग का कागज़ का टुकड़ा लेना है और हरे रंग की स्याही के पेन से उस कागज़ के टुकड़े के ऊपर अपनी मनोकामना, इच्छा या सपना संक्षिप्त में लिखना है, जिसको आप पूरा करना चाहते हो। यह एक विशिष्ट मनोकामना पूर्ति करने का सिर्फ एक बार करने का उपाय है और अगर आवश्यकता अनुसार कुछ दिनों के बाद इस उपाय को आप वापस कर सकते हो।
ये नमूने के तौर पर मैंने छः बाय छः का एक सफ़ेद रंग का कागज़ लिया है और हरे रंग की स्याही के पेन से बीच में यह देखिए मनोकामना लिखनी है। आपको अपनी इच्छा या मनोकामना संक्षिप्त में लिखनी है और चारों दिशाओं में, चारों कोनों में आपको यह देखिए प्लस यह साइन बनाना है।
करने के बाद आपको एक कटोरी में रखना है वो कागज़ और उसमें कुछ दो तीन कपूर की अपनी वड़ी रखनी है। यह देखिए, और अभी इसको आपको जलाना है। इस तरह से आपको जलाना है। यह कागज़ आपका पूरा जलना चाहिए और उसका भस्म होना चाहिए। कि ये कागज़ पूरा जल रहा है। चलते वक्त आपको यह कहना है कि मेरी मनोकामना पूरी हो गई है, मेरी इच्छा पूरी हो गई है। बस आपको इतना ही कहना है। ये कागज़ पूरा जलकर राख हो चुका है। अब ये जो भस्म है वो आपको घर के बाहर डाल देना है और अपनी कटोरी वापस लेके आनी है।
अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।